सजीवों में परिवहन एवं उत्सर्जन Transpiration and excretion system in living organisations. पत्तियों का पौधों के लिए भोजन तैयार करना एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। क्या पत्तियों द्वारा बनाया गया भोजन उन्हीं पत्तियों तक ही सीमित रहता है? पौधों के वे भाग जो भोजन नहीं बना सकते, उन तक भोजन किस प्रकार पहुँचता है? क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि जल एवं जड़ों द्वारा अवशोषित खनिज किस प्रकार जड़ से पत्तियों तक पहुँचते हैं? पौधों में जल और खनिज का परिवहन। आपने पूर्व की कक्षा में यह जाना है कि किस प्रकार पौधों के टहनी को रंगीन जल में डुबोने से डुबाने से टहनी से होते हुए रंग फूल तक पहुँच गया। आपने टहने के छिले हुए भाग में भी लाल रंग देखा था। पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना परिवहन कहलाता है। वे सभी अंग जो परिवहन के कार्य संपन्न करते हैं, वे परिवहन तंत्र कहलाते हैं। पौधे जड़ों द्वारा जल तथा खनिज लवण अवशोषित करते हैं। जड़ में बहुत अधिक बाल जैसे महीन संरचना होती है, जिसे मूल रोम कहते हैं। ये जड़ की सतह के क्षेत्रफल को बढ़ा देते हैं। मूल रोम मृदा कणों के बीच उपस्थित जल को अवशोषित करते हैं। जल और खनिज लवण जड़ से ऊपर नली जैसी संरचना से ऊपर की ओर जाते हैं। आपने देखा कि पाइप जैसी संरचना, जिन्हें वाहिकाएं कहते हैं, जल तथा खनिज को जड़ से पत्तियों तक ले जाती है। पौधों में जल तथा पदार्थों का परिवहन जिस ऊतक से होता है, उसे संवहन ऊतक कहते हैं। संवहन ऊतक दो प्रकार के होते हैं, जाइलम जाइलम तथा फ्लोएम। जाइलम नलिकाओं का जाल बनाता है। यह जड़ को तना एवं शाखाओं के द्वारा पत्तियों से जोड़ता है। इस प्रकार जाइलम का बना जाल पूरे पौधों में जल का परिवहन करता है। पत्तियों द्वारा प्रकाश संश्लेषण में तैयार भोजन पौधों के सभी अंगों में, सभी भागों में जिस संवहन ऊतक के द्वारा ले जाया जाता है, उसे फ्लोएम कहते हैं। फ्लोएम कहते हैं। जरा सोचिए, जब भिंडी या दूसरी सब्ज़ी सूख जाती हो तो उन्हें पानी में क्यों डाला जाता है? पूर्व की कक्षा में क्रियाकलापों के द्वारा आपने जाना कि जाना है कि पौधे द्वारा खींचा गया जल पौधों द्वारा उपयोग किया जाता है, परंतु सारा जल पौधों द्वारा उपयोग नहीं किया जाता है। इस अतिरिक्त जल का क्या होता है? पत्तियों की सतह पर उपस्थित रंध्र अतिरिक्त जल को वाष्पित कर देते हैं। जल का वाष्पन होने से जाइलम में ऊपर की ओर एक खिंचाव बल विकसित होता है, जिससे जल जड़ से जाइलम द्वारा पत्तियों तक पहुँच जाता है। पौधों में उपस्थित अतिरिक्त जल को रंध्र द्वारा वाष्प के रूप में बाहर निकालना ही वाष्पोत्सर्जन वाष्पर्जन ट्रांसपिरेशन कहलाता है। इस प्रकार आप देखते हैं कि वाष्पर्जन खनिज तथा जल को प्रकाश संश्लेषण के लिए पत्तियों तक ले जाने का कार्य करता है। वाष्पर्जन पौधों को ठंडक भी पहुंचाता है। जरा सोचिए, यदि पौधे वाष्पर्जन नहीं करेंगे तो क्या होगा? क्या आप बता सकते हैं कि अधिक ऊंचाई वाले वृक्षों में जल पत्तियों तक किस प्रकार पहुँचता है? जंतुओं में परिवहन ट्रांसपोर्टेशन इन Animals. क्या आप बता सकते हैं कि सभी जीवों को जीवित रहने के लिए किन किन पदार्थों की आवश्यकता होती है? इन सभी पदार्थों का का उपयोग शरीर में कहाँ कहाँ से होता है, कहाँ कहाँ होता है? आप जानते हैं कि जीवों के शरीर में भोजन, वायु, जल को ग्रहण करके एक एक कोशिकाओं तक पहुंचाना होता है। इन कोशिकाओं द्वारा ही भोजन के टूटने के फलस्वरूप हमें ऊर्जा प्राप्त होती है। जीवों के शरीर में कुछ अपशिष्ट हानिकारक पदार्थ भी बनते हैं, जिन्हें शरीर से बाहर निकालना आवश्यक होता है। आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये सभी कार्य कौन करता है। हृदय तथा रक्त वाहिनियाँ मिलकर हमारे शरीर का परिसंचरण तंत्र बनाती है। परिसंचरण तंत्र, सर्कुलेटरी सिस्टम। जब आपके शरीर का कोई भाग कट जाता है तो क्या होता है? रक्त बहने लगता है। रक्त क्या है? रक्त क्या है? रक्त ब्लड ब्लड। आपने देखा कि पौधों में, पौधे में खनिज लवण को जल जड़ से पत्तियों तक पहुंचाता है। उसी प्रकार रक्त भोजन, वायु एवं अपशिष्ट पदार्थों का परिवहन एक स्थान से दूसरे स्थान तक करता है। क्या आप सोच सकते हैं कि रक्त यह कार्य किस प्रकार करता है? रक्त एक द्रव्य है जिससे विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं रहती हैं। रक्त में क्या क्या है? रक्त प्लाज्मा, रक्त कोशिकाएं, लाल रक्त कोशिकाएं, श्वेत रक्त कोशिकाएं, पटिक पटिकनाणु पटिकाणु। एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में पाँच लीटर रक्त होता है। रक्त के तरल भागों को प्लाज्मा कहते हैं। रक्त कोशिकाओं तीन प्रकार की होती हैं जिसके विभिन्न कार्य हैं। लाल रक्त कोशिकाएं RBC RBC red blood cell. लाल रक्त कोशिकाओं में लाल रंग का एक वर्णक होता है जिसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को अपने अपने साथ संयुक्त करके शरीर के सभी भागों में, सभी अंगों में अंततः सभी कोशिकाओं को ऑक्सीजन प्रदान करता है तथा कोशिकाओं से कार्बन डाइऑक्साइड को फेफड़ों तक पहुंचाता है। हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ही रक्त का रक्त का रंग लाल होता है। श्वेत रक्त कोशिकाएं डब्ल्यूबीसी, ये कोशिकाएं हमारे शरीर में प्रवेश करने वाले रोगाणुओं को नष्ट करती है। हमारे शरीर के भार का लगभग सात प्रतिशत रक्त का भार है। पटिक पटिक पटटिकाणु पटिकाणु platelets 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 platelets. जब शरीर में कहीं कट जाता है तो कुछ समय बाद रक्त का बहना अपने आप बंद हो जाता है। उस कटे स्थान पर लाल रंग का थक्का जम जाता है। पटिक पटिक पटटिकाणु रक्त का थक्का बना देते हैं जिससे रक्त का बाहर निकलना बंद हो जाता है। जो कोशिकाएं किसी द्रव में बहती है उन्हें कणिकाएं कॉर्पस्कल्स भी कहते हैं। आरबीसी आरबीसी अत्यंत आरबीसी अत्यंत छोटी कोशिकाएं होती है जो प्लाज्मा जो प्लाज्मा में तैरती हैं, इसलिए इन लाल रक्त कोशिकाओं को कणिकाएं भी कहते हैं, कणिकाएं भी कहते हैं। रक्त वाहिनियाँ ब्लड वेजल्स ब्लड वेजल्स शरीर में विभिन्न प्रकार की रक्त वाहिनियाँ होती हैं जो रक्त को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती है। शरीर में दो प्रकार की रक्त वाहिनियाँ होती है, धमनी और शिरा। धमनी और शिरा। धमनी अर्टेरिस धमनी अर्टेरिज धमनी अर्टेरिज ये वाहिनियाँ हृदय से ऑक्सीजन युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों में ले जाती है। चूँकि इनमें रक्त प्रवाह तेज से तेजी से और अधिक दाब दाब पर होता है, अतः धमनियाँ की दीवार मोटी और प्रस्थता प्रत्यास्था होती है। आप धमनियों में रक्त प्रवाह को अपने शरीर में महसूस कर सकते हैं। आइए एक क्रियाकलाप करें।
एक्सपेरिमेंट वन, अपने दाहिने हाथ की मध्य और तर्जनी अंगुली को अपनी बाईं कलाई के भीतरी भाग पर रखें। क्या आपको स्पंदन गति थक थक धक धक महसूस होती है? आराम की स्थिति में एक मिनट में होने वाले स्पंदन गति को गिनिए। तेजी चलने के बाद एक मिनट में होने वाली स्पंदन गति को नोट कीजिए। इसी प्रकार अपने दोस्तों के भी एक मिनट में होने वाली नाड़ी स्पंदन को गिनकर निम्न सारणी में लिखिए। नाड़ी स्पंदन दर। ऊपर किए गए क्रियाकलापों में नाड़ी में होने वाला स्पंदन नाड़ी स्पंदन कहलाता है। आपने एक मिनट में कितने स्पंदन गिने? एक मिनट में कुल स्पंदनों की संख्या स्पंदन दर कहलाती है। उपरोक्त क्रियाकलापों में आपने देखा कि सामान्यतः विश्राम की अवस्था में बहत्तर से अस्सी स्पंदन प्रति मिनट होता है। हृदय स्पंदन का पता लगाने के लिए ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम किया जाता है। पता लगाइए डॉक्टर अपने आपकी स्पंदन दर गिनकर क्या जानना चाहता है। शिरा विन्यास, शिरा विन्यास वे रक्त वाहिनियाँ जो कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त को शरीर के सभी अंगों से, सभी भागों से वापस हृदय में ले जाते हैं, शिरा कहलाती है। शिराओं की भित्तियाँ अपेक्षाकृत पतली होती है। शिराओं में ऐसे वाले होते हैं जो रक्त को केवल हृदय की ओर प्रभावित होने देते हैं। धमनियाँ छोटी छोटी वाहिनियों में विभाजित हो जाती है। ऊतक में पहुंचकर वे अत्यधिक व अत्यधिक पतली नलिकाओं में विभाजित हो जाती है, जिन्हें कोशिकाएँ कहते हैं। कोशिकाएँ पुनः मिलकर शरीर शिराओं को बनाती है जो रक्त को हृदय में ले जाती है। हृदय हृदय हिट हृदय हिट अपने कुएँ एवं तालाब में लगे पंप को देखा है। यह पंप क्या करता है? आप हमारे शरीर हमारे शरीर में हृदय पंप की भांति कार्य करता है। आप महसूस करते हैं कि यह निरंतर धड़कता रहता है। यह एक पेशी अंग है जो हमारी वक्ष गुहा में स्थित है। हृदय का निचला सिरा थोड़ा बाईं ओर झुकता है, झुकता रहता है। आपके हृदय का आकार अंगुलियों को भीतर की ओर मोड़कर बनाई गई मुट्ठी के बराबर होता है। हृदय चार कक्षों में बांटा होता है, बांटा होता है। ऊपर के दो कक्षों को अलिंदा ऑरिकल तथा नीचे के दो कक्षों को निलय वर्टिकल कहते हैं। कक्षों के बीच की दीवार ऑक्सीजन समृद्ध तथा कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को आपस में मिलने नहीं देती। हमारा हृदय जीवन भर बिना रुके पंप का कार्य करता है। इसके सिकुड़ने तथा फैलने से कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त पूरे शरीर से हृदय में आता है। हृदय से फुफ्फुस धमनी द्वारा अशुद्ध रक्त फेफड़ों से जाता है। फेफड़े से शुद्ध रक्त पुनः हृदय में आता है और महाधमनी द्वारा पूरे शरीर में चला जाता है। हृदय स्पंद हार्ट बीट। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो आपने देखा होगा कि डॉक्टर एक यंत्र से आपके हृदय की गति को सुनते हैं। हमारे हृदय एक पेशी अंग है। ये पेशी लयबद्ध रूप से संकुचित होती है और फैलती है। इस लयबद्ध संकुचन और फैलाव को स्पंदन कहते हैं। आप भी अपने वक्ष की बाईं तरफ हाथ रखकर हृदय स्पंदन धड़कन को सुन सकते हैं। चिकित्सक आपके चिकित्सक आपके हृदय स्पंदन को मापने के लिए स्टेथोस्कोप नामक यंत्र का उपयोग करते हैं। स्टेथोस्कोप का उपयोग हृदय स्पंदन की ध्वनि को आवर्धित एम्पलीफाई करने की युक्ति के रूप में करते हैं। स्टेथोस्कोप के एक सिरे पर एक चेस्ट पीस होता है जिसमें संवेदनशील डायाफ्राम होता है। दूसरे सिरे पर दो ईयर पीस श्रोतिका लगे होते हैं जो एक नली द्वारा।
चेस्ट पीस से जुड़े होते हैं जुड़े होते हैं। चिकित्सा स्टेथोस्कोप का चेस्ट पीस आपके हृदय के स्थान पर रखकर श्रोतिकाओं से स्पंदनों की ध्वनि का अध्ययन करते हैं, जिससे उन्हें आपके हृदय की स्थिति का आकलन करने में सहायता मिलती है। एक्सपेरिमेंट टू, आइए अपने आसपास की सामग्री से स्टेथोस्कोप का एक मॉडल बनाना सीखें। छः से सात सेंटीमीटर व्यास की कोई किप लीजिए। किप के स्तंभ पर रबड़ की एक नली कस कर लगाइए। किप के मुख पर रबड़ की एक झिल्ली को तान कर लगाकर रबड़ बैंड की सहायता से कस दीजिए। रबड़ की नली के मुक्त सिरे को अपने कान के पास रखिए। किप के मुख किप किप के मुख को अपने अपने वक्ष पर रख कर ध्वनि सुनने का प्रयास कीजिए। कि इन्हें भी जानिए। आप बताइए, डॉक्टर किस चीज़ का उपयोग हृदय स्पंदन सुनने के लिए करते हैं? कौन सा अंग रक्त को पंप करता है? कौन रक्त का थक थक्का बढ़ने में मदद करते हैं? रक्त का रंग किसकी उपस्थिति के कारण लाल होता है? कौन सी रक्त वाहिनियों हृदय से ऑक्सीजन समृद्ध रक्त को शरीर के सभी भागों में ले जाते हैं? जंतुओं में उत्सर्जन, जंतुओं में उत्सर्जन एक्सक्रेशन इन Animals. क्या आपके रसोई घर से अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं? आपने देखा होगा कि रसोई घर में खाना बनाते समय अनावश्यक पदार्थों को फेंक देते हैं, जैसे सब्जी के छिलके, चावल का मांड इत्यादि। हमारे शरीर में भी बहुत से अपशिष्ट हानिकारक पदार्थ बनते हैं जिनका शरीर से बाहर निकलना आवश्यक होता है आवश्यक होता है। जंतुओं में जंतुओं में शरीर से अपशिष्ट पदार्थों के निष्कासन की विधि वहाँ उपस्थिति जल की उपलब्धता पर निर्भर करती है। जलीय जीव जैसे मछली अपशिष्ट मछली अपशिष्ट उत्पाद के रूप में अमोनिया उत्सर्जन करते हैं। मछली पंक्षी, छिपकली, सर्प जैसे जीव अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन है उत्सर्जन सफ़ेद अधरन सेमी सॉलिड के रूप में करते हैं, जो कि यूरिक अम्ल यूरिक एसिड होता है। मानव द्वारा उत्सर्जित अपशिष्ट पदार्थ यूरिया है। एक कोशिका छोटे जीव जैसे अमीबा, पैरामीशियम में हानिकारक पदार्थों को बाहर निकालने के लिए कोई विशेष अंग नहीं होता। अपशिष्ट पदार्थ उनके शरीर से विसरण विधि द्वारा बाहर निकल जाते हैं। आपने पिछले अध्याय में पढ़ा है कि बहुकोशिकाएं जीवों के शरीर में अपशिष्ट पदार्थ के रूप में उत्पन्न कार्य कार्बन डाइऑक्साइड फेफड़ों द्वारा उच्छ्वासन एक्सलेशन प्रक्रम से शरीर के बाहर निकाल दिए जाते हैं। अपाचित भोजन बहिक्षेपण एजेशन प्रक्रम द्वारा निकल जाता है। हमारे शरीर में चयापचय कुछ बनने और टूटने की क्रिया मेटाबॉलिज्म के फलस्वरूप जो नाइट्रोजनी पदार्थ बनता है वह किस प्रकार शरीर से बाहर निकलता है। सजीवों द्वारा कोशिकाओं में बनने वाले अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के प्रक्रम के उत्सर्जन एक्सक्रेशन कहते हैं। उत्सर्जन में भाग लेने वाले सभी अंग मिलकर उत्सर्जन तंत्र एक्सक्रेटरी सिस्टम बनाते हैं। मानव उत्सर्जन तंत्र ह्यूमन एक्सक्रेटरी सिस्टम। मानव के रक्त में अपशिष्ट पदार्थ होते हैं। पूरे शरीर में उपस्थित सभी कोशिकाओं द्वारा उत्पन्न अपशिष्ट पदार्थों को एकत्र कर लेता है। अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने के लिए हमारे शरीर को प्रतिदिन दो तीन लीटर जल की आवश्यकता होती है। यह अपशिष्ट पदार्थ रक्त से अलग किस प्रकार होता है? मानव के रक्त में उपस्थित हानिकारक पदार्थों को छानकर शरीर से बाहर निकालने के लिए बहुत से अंग हैं जो उत्सर्जन तंत्र बनाते हैं। मानव उत्सर्जन तंत्र में निम्न अंग हैं: दो मूत्रवाहिनी यूरेथ्रा, एक मूत्राशय यूरिनरी ब्लैडर, एक जोड़ा सेम के आकार का वृक्क किडनी। जब रक्त हमारे वृक्क में आती है तो वृक्क में सैकड़ों छन्नी जैसी आकृतियाँ उपस्थित होती हैं, जिनको नेफ्रॉन नेफ्रॉन्स कहते हैं। जब नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थों अपशिष्ट पदार्थ युक्त रक्त वृक्क में आता है तो ये क्षण बन जाता क्षण जाता है और उपयोगी पदार्थ पुनः अवशोषित कर लिया जाता है। जल में घुले अपशिष्ट पदार्थ मूत्र का निर्माण करते हैं। यूरिन वृक्क से मूत्रवाहिनियों से होता हुआ मूत्राशय में आ जाता है। मूत्रवाहिनियों नली के आकार की होती है। मूत्राशय में मूत्र संचित होता है। मूत्राशय से एक पेशी नली जोड़ी जोड़ी होती है जुड़ी होती है, जिसे मूत्रमार्ग मूत्रमार्ग का दूसरा सिरा खुला होता है, जिसे मूत्ररंध्र कहते हैं। इस मूत्ररंध्र द्वारा मूत्र यूरिन शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। क्या पसीने के कारण कपड़े पर सफ़ेद धब्बे दिखाई देते हैं? ये सफ़ेद धब्बे पसीने में उपस्थित लवण के कारण ही होते हैं। आप बताइए, क्या पसीना निकालने का कोई विशेष कारण होता है? एक वयस्क व्यक्ति चौबीस घंटे में एक से एक पॉइंट एट लीटर मूत्र त्यागता है। मूत्र में 95 परसेंट प्रतिशत जल, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव प्रतिशत यूरिया और टू पॉइंट फाइव प्रतिशत अपशिष्ट पदार्थ होते हैं। क्या आप जानते हैं कि मिट्टी के बने घड़े में पानी कैसे ठंडा होता है? घड़े के छिद्रों से रिस कर पानी उनकी बाहरी सतह पर आ जाता है। जब वह पानी वाष्पित होता है तो घड़े में बचा हुआ पानी ठंडा हो जाता है। ठीक उसी प्रकार पसीना हमारे शरीर को ठंडा बनाए रखने में मदद करता है। अपोहन डायलिसिस। अपोहन डायलिसिस। कभी कभी किसी व्यक्ति का वृक्क संक्रमण या चोट के कारण काम करना बंद कर देता है। वृक्क के काम नहीं करने से शरीर में अपशिष्ट पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है। ऐसे व्यक्ति ज़्यादा दिन तक जीवित नहीं रह सकते। ऐसी परिस्थितियों में कृत्रिम वृक्क के द्वारा रक्त को नियमित रूप से छानकर उसमें में उसमें से अपशिष्ट पदार्थों को हटा दिया जाता है, जिससे वह व्यक्ति अधिक दिनों तक जीवित रह सके। इस प्रकार रक्त के छानने की विधि को अपोहन कहते हैं।